हेलो फ्रेंद्स वेलकम बेक टो माई चैनल आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे मैकरम लेंप किस तरीकिस से बनाना है उसके लिए हमने यहां पे क्रीम कलर का मैकरम कोड लिया है देन 6 इंच का एक प्लास्टिक रिंग लिया है आप कोई भी स्टेल रिंग भी यूज कर सकते है देन यहां पे मैंने नॉर्मल एक चूरी लिया है जो की ऐसे ही पड़ा हुआ था तो आप इसके जगा पे स्टिल टू इंच का रिंग भी ले सकते हैं लाइटर सीजर एंड यहां पे मैंने यलो कलर के कुछ स्क्वेर बिट्स लिया है साथ ही में पिन तो चलिए स्टार् कंटर में कट किया है एंड इसके हमें टोटल 14 कौट एटेज करने है एंड इसका एटेज करने का तरीका में आप लोग को बता रहे हूँ कि दोनों साइट से कौट को एक समान करके इसका जो सेन्टर लोग पाठ है उसको हमें चूड़ी के उपर रखते हुए इसके बीच मे से दोनों को निकाल लेना है एंड इसे तरह से आपको टोटल 14 कॉड इस कंगन में एटेज कर लेने हैं तो देख सकते हैं हमने यहाँ पर 14 कॉड एटेज कर लिये हैं देन नेक्स टेप में एक साइट से एक कॉड लेना है और रिंग के उपर से इसको इस तरह से क्रॉस करके नीचे की तरफ अच्छे से खीच देना है जिससे की यह टाइट हो जाए सेम इसी तरीके से हमें दूसरे साइट भी दूसरे कॉड को रिंग के उपर से निकालके इस तरह के से इसको टाइट कर लेना है और सभी रिंग को वान वान टाइम करके दोनों साइट से एक एक बार स्कॉट को निकालके खीच के इसको टाइट कर लेना है तो देखे हमने इसको कम्टिट कर लिया है अभी हम नेक्स टेप में जाएंगे उसके लिए हमने यहां से फोर कोड लिया है और इसको इस तरीके से एक सिंपल बेसिक नॉट जो कि हम मेकरम में ज्यादा तर इस नॉट को यूज करते हैं एक simple basic knot लगा लेना है I hope आप लोगो ये knot आता होगा अगर नहीं आता है तो मैंने basic macrum knot के ओपर एक video बनाया है मैं इसको i button में या and the description box में भी इसका link डाल दोगी आप वहाँ से check out कर सकते है and इसी तरीके से हमें 4 cord लेते हुए simple basic knot इसी तरह से लगा लेना है and पूरे circle को complete कर लेना है तो हमने एक round simple knot से complete कर लिया है अभी हम दोनों simple knot से side से हम दो-दो cord ले रहे है and इसका जो center में जो दो cord है इन दोनों cord में हम एक एक करके अभी beads insert करेंगे मैं यहाँ पर yellow color के beads ले रही हूँ अगर आप चाहे तो आपके मन पसंद का कोई भी color आप इस पे लगा सकते है तो इस तरीके से beach में हम इसको रखेंगे and नीचे से हम दो cord लेते हुए फिर से हम same इस knot को लगा देंगे तो देखिए यह हमारा beads तो है इस पे लग चुका है इस तरीके से हम side से भी हम यह देखिए हम side से दो cord ले रहे है and दूसरे वाले cord से भी हम दो cord ले रहे है तो इसका जो beach का दो cord है इन दोनों cord में हमें beach को लगाना है and इसके उपर करते ही हमें इसके नीचे एक simple basic knot लगा देना है ताकि यह जो knot है इससे हमारा जो मोती है यह नीचे की तरफ ना आए तो हम इसी एक तरीके से पूरे circle में एक-एक मोती इसी तरीके से लगा लेंगे and नीचे एक-एक simple basic knot लगाते हुए इस पूरे circle को complete करेंगे तो friends अभी हमने एक layer में base लगा के complete कर लिया है अभी हम next step में दोनों ही side से दो-दो cord लेते हुए फिर से हम simple basic knot ही लगाएंगे and इसी knot से जो है यह हमारा lamb का design भी complete होगा लेकिन step by step आपको जो है follow करना है कि कहां मैं कौन सा cord में knot लगा रही हूँ and इसी से जो है आपका जो lamb का finishing है वो भी बहुत ही सुन्दर आएगा आप count क उ उना हुऋ आप driver आपका इसके आपका रहा हुआ आप Kelly कहां द्ब बहुत है क्मा झापको आपको करने दो झाल झाल यहां तक complete हो जाने के बाद अभी हम next step में फिर से मोती लगाएंगे इसके लिए हमने इसको एक एक बार पीन से टक कर लिया है ताकि यह अपने जगे से ना हिले आप देख सकते हैं सबसे center में हमने मोती लगाया है इससे दोनों साइट से दो दो कॉड लेते हुए simple basic knot से हमने इसको lock किया है same process में अभी इसी तरीके से जो है हमने उपर वाले कॉर्ड में मोती लगाया था same इसी तरीके से हमें नीचे भी एक circle मोती का complete कर लेना है जैसे कि हम लोग देख सकते हैं पूरे circle में हमने मोती लगा के complete किया है that next step में यह जो मोती लगाने के बाद यह जो हमें थुरा थुरा gaps दिख रहे हैं इन gaps में हमें एक कॉर्ड इसको attach करना है same इसे भी हमने 2 meter में cut कर लिया है इसको इसी तरीके से जैसे हमने ring में फसाया था same इसी तरीके से हमें इस cord में attach करना है दोनों तरफ दोनों ही gaps में जैसे कि आप लोग वीडियो में देख पा रहे हैं same इसी तरीके से हमने दोनों side एक-ए cord attach कर लेना है इन दोनों cord को मिलाते हुए इन four cord को total हमें एक फिर से simple basic note लगा लेना है friends अगर आपको कोई भी चीज समझने में अगर कोई problem हो तो आप लोग मुझे comment box में comment कर सकते हैं मैं इसका reply ज़रूर करूँगी और हाँ और एक बात कि मेरा जो गला है वो थोड़ा सा खड़ाब है इसलिए आपको यह बहुत ही बेसुरी सी आवास सुनने को मिल रही है तो उसके लिए sorry लेकिन आप वीडियो ज़रूर एंड तक watch करें ताकि इस lampshade को बनाने में आपको कोई problem ना हो ते नेक्स टेप में हमें फिर से simple basic knot लगाना है इस तरीके से है पूरा circle हम one by one करके complete करेंगे तो friends देखिए एक side में हमने simple knot से एक V का shape बना लिया है सेम इसी तरीके से आपको V का shape का नहीं लेकिन complete 4 to 5 lines आपको simple knot लगा के complete कर लेना है थोड़ा थोड़ा जो है बीच में हमें थोड़ा थोड़ा gaps पर रखना है झाल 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 तो फ्रेंज देखे हमने 4-5 लैंड simple knot लगा के complete कर लिया है इसे धीरे धीरे से जो है एक मटके का shape ले रहा है तो इसी तरीके से हम 6-7 ताइमस simple knot लगा के इस circle को पुरा complete करेंगे लेकिन ध्यान रखिए simple knot जो है ज्यादा tight नहीं लगाना है थोड़ा loose करते हुए लगाना है एंड इसी तरीके से हम पुरा circle complete करेंगे तो फ्रेंज यहां तक हमने इसको बना के complete कर लिया है इसके बाद हम इसके अंदर एक इस तरीके से एक flower verse या फिर आप pen stand भी कह सकते हैं जो भी आपके पास इस तरीके का shape available हो आप उसको इसके अंदर insert करके उसके बाद आप इस तरीके से loose simple knot लगाए आपको असानी भी होगी लगाने में इससे इसका shape भी बढ़करा रहेगा तो इसी के साथ आपको knot लगाते हुए जाना है तो friends हमारा जो lampshed है वो हमने end तक complete कर लिया है और हमने 6 inch का pulastic ring है उस पहर एक kaut को one one time करके piping कर लिया है तो कुछ इस तरीके से हमने इसको piping किया है तो यह देख सकते हैं हम सबसे नीचे जो एक ochret है उसको हम one one time करके tame ring में piping कर रहे है सेम इसी तरीके से आपको हर एक कौट को लेते हुए वन वन टाइम करके इस रिग में पाइपिंग करना है और इसको थोड़ा टाइटली आपको पाइपिंग करना है ताकि कोई बीच में गैप्स ना दिखे और इसकी फिनिशिंग लुक भी अच्छी आए तो देखे फ्रेंज हमने इसको हर एक कौट को एक वन वन टाइम करके पाइपिंग कर लिया है जितने भी एक्स्ट्रा कौट है उसको हाफ इंच करके रखते हुए हमें सभी कौट को कट कर लेना है अभी लाइटर की हेल्प से हर एक कोट को अच्छे से मेल्ट करते हुए इस पे हमें स्टिक कर लेना है ताकि इसका नीचे का जो फिनिशिंग है वो भी अच्छा आए तो कुछ इस तरीके से हमने सभी कोट को मेल्ट करके एटेज कर लिया है अभी यह जो उपर का पाट है इसे हमें अंदर की तरफ इस तरीके से पुष करना है और इसको अच्छे से पुष्ट करते ही यह अंदर की तरफ चला जाएगा क्योंकि हमने सबसे उपर भी हमने बीट का एक लेयर लगाया है तो जिससे की यह बहुत ही टाइट हो जाएगा इसको आप हाथ से ही तुरह तुरह कीच दे तो इसका यह जो शेप है यह बन जाएगा जैन हम यह पर एक सिंकल कॉट लेंगे इसके ऊपर एक हैंगिंग करने के लिए तो इसको हमने लें सबसे उपर जो बड़े बड़े होल हमने दिये थे उसी होल से हमें इस लूप को निकालना है एन से इसी तरसे等 के से के भी से निकाल लेना है जिससे कि ये बहुत ही टाइट हो जाएगा है Western यहां पे हमें चेन लोग लगाना है जिसके लिए हमने दोनों काट को एक काट को एक काट के उपर ओन-ओन टाइप करके पाइपिंग करना है अब देख सकते हैं अभी हम दूसरे कोट से इसी कोट के उपर one one type करके piping करेंगे और इसी तरीके को हम बार बार repeat करेंगे तो इस तरीके से एक spiral knot का design भी बन जाएगा जिससे की हम इसको chain lock भी कहते हैं अब देख सकते हैं अगर आप इसको खीचेंगे तो ये बहुत ही प्यारा सा एक design मनेगा तो आप एक कोट को दूसरे कोट के उपर one one type करके piping करें अभी हमें इन दोनों कोट को दूसरे साइट में tie करना है और इसी के साथ हम ये जो बड़ा वाला होल है इन होल से हमें एक कोट निकाल लेना है अंदर की तरफ और बाहर की तरफ इसको लाते हुए एक simple सा कोई भी knot आप लगा दीजिए आप अगर चाहे तो इस पर chain lock भी लगा सकते हैं मैं यहापे simple knot लगा रही हूँ ताकि ये इस पर अच्छे से tie हो जाए तो friends ये जो हमारे दो extra कोट है इसे हमें cut नहीं करना है इन दोनों कोट को थोड़ा सा कीचते हुए थोड़ा gap बनाते हुए हमें दूसरे कोट में इसको simple सा knot लगा के इसको tie कर लेना है इससे हम यहाँ पर कोई भी light का connection हम यहाँ पर लगा सकते हैं इसको ये hold करने में बहुत ही helpful रहेगा देन दोनों ही extra कोट को हमें नीचे की तरफ इसको push करते हुए इसको अच्छे से lighter से melt करके नीचे की तरफ stick कर देना है so guys यह macram lamp बनके बिल्कुल complete हो चुका है and यह इसका final look है I hope आप लोगको यह design अच्छी लगी होगी and इस lamp को आप अपने garden पे hang कर सकते हैं बहुत ही pretty लगेगी and इससे आप अपने घर पे home decor के तरफ भी use कर सकते हैं and आप इस पे light भी add कर सकते हैं तो I hope आप लोगको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगे like, share, comment and चैनल को subscribe जरूर करें तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई